हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः इस न्यू वीडियो में। चलिए, स्पेशल एजुकेशन का जो Pedagogy of Special Education है, जो प्रैक्टिस सीरीज ये थर्टीन है। इससे पहले ट्वेल्व जो सीरीज है वो कंप्लीट हो चुकी हैं, आप उन्हें भी ज़रूर देखिए। प्रत्येक सीरीज में ट्वेंटी क्वेश्चन आपको मिलेंगे और ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो एडवांस साइकोलॉजी से रिलेटेड हैं, जो क्लिनिकल साइकोलॉजी या जितने भी समस्याएँ होती हैं, प्रॉब्लम्स होती हैं, उनमें बहुत सवाल TGT Special Education में आते हैं, DSSSB में, और ख़ास करके ये उसी के लिए है। और भी अदर एग्जाम में भी पूछ लेते हैं ऐसे सवाल। तो चलिए मिलते हैं, देखते हैं कौन सा क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। ट्वेंटी में से आप, आपके लिए कौन से महत्वपूर्ण लग रहे हैं या सभी महत्वपूर्ण हैं या आप कितने कर पाते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि ये पता चल सके कि आप आ, कितने हल कर पाए। या ऐसे तुक्का लगा करके नहीं, या एकदम आपको आता हो कितने आते थे एग्जैक्ट एंड आप कितने कर पाए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ इकतालीस हमारा पहला क्वेश्चन है आज का जो आपके सामने है। टर्नर संलक्षण यानी कि टर्नर सिंड्रोम मानसिक दुर्बलता का एक ऐसा नैदानिक प्रकार है जो, यानी कि जो क्या क्या होता है इसमें हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला, सिर्फ पुरुषों में पाया जाता है, ऑप्शन बी सिर्फ महिलाओं में पाया जाता है, ऑप्शन सी सिर्फ वनमानुष में पाया जाता है, या फिर ऑप्शन डी पुरुष एवं महिला दोनों में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर दो सौ इकतालीस का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. ये क्या है, सिर्फ महिलाओं में पाया जाता है, स्त्रियों में पाई जाने, पाया जाने वाला है, फीमेल में पाया जा रहा है टर्नर सिंड्रोम, ये विशेष करके इसमें पाया जाता है। हालाँकि इसकी विशेषताएं बहुत होती हैं टर्नर सिंड्रोम की, लेकिन जो स्पेशली अगर सवाल आता है कि किस में पाया जाता है तो ये स्त्रियों में या महिलाओं में पाया जाता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू फोर टू, दो सौ बयालीस क्या कहते हैं, कहता है कि अस्तित्वात्मक स्नायु विकृति क्या है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। पहला, एक ऐसी विकृति जिसमें रोगी में अन्य संक्रमण की भावना प्रधान होती है। ऑप्शन बी, एक ऐसी विकृति जिसमें रोगी में अर्थहीनता की अनुभूति प्रधान होती है। ऑप्शन सी, एक ऐसी विकृति जिसमें रोगी में भाव शून्यता की अनुभूति प्रधान होती है। भाव शून्यता मतलब कोई इमोशन ही नहीं बचा उसके पास। क्वेश्चन ऑप्शन डी देखते हैं, एक ऐसी विकृति जिसमें रोगी में उपर्युक्त तीनों तरह की अनुभूतियां होती हैं। क्वेश्चन नंबर दो सौ बयालीस का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer. S, एक ऐसी विकृति जिसमें रोगी में उपर्युक्त तीनों तरह की, की अनुभूतियां होती हैं, यानी कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि अस्तित्वात्मक स्नायु विकृति क्या है तो आप ए बी सी ये आपके तीनों डेफिनेशन में आ जाएँगे, तो इन्हें आप लिख सकते हैं, आप इन्हें नोट डाउन कर सकते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ तैंतालीस क्या कहता है, आपके सामने है।
कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, और पहली बार अगर चैनल में है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। देखते हैं 243 का क्या कहता है क्वेश्चन कि ऐसा व्यक्ति जो अपराधी व्यवहार को अपना पेशा बना चुका है उसे क्या कहा जाता है। मतलब बहुत सारे लोग होते हैं, अपराध करना ये मज़ा आता है किसी को अपराध करने में, किसी के साथ गलत करने में लोगों को मज़ा आता है, तो आखिर उसे क्या कहा जाता है। हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला ये है स्किज़ोइड व्यक्तित्व, ऑप्शन बी ऐतिहासिक व्यक्तित्व यानी कि हिस्ट्रियोनिक पर्सनालिटी, ऑप्शन सी असामाजिक व्यक्तित्व, या फिर ऑप्शन डी परिहार व्यक्तित्व यानी कि एवॉइडेंट पर्सनालिटी। क्वेश्चन नंबर 243 का जो हमारा सही जवाब होगा option C is the correct answer. अब असामान्य व्यक्तित्व, सॉरी असामाजिक व्यक्तित्व यानी कि डाइसोशल पर्सनालिटी। अब फिर ए बी और डी क्या है, तो अगर स्किज़ोइड व्यक्तित्व को देखें, स्किज़ोइड जो पर्सनालिटी है, इसका मतलब होता है कि जो व्यक्ति होता है वो सामाजिक गतिविधियों से बचता है, ये दूसरों से बातचीत करने में कतराता है। ये जो ये वाला मैं बता रहा हूँ आपको, स्किज़ोइड व्यक्तित्व, ये इस तरीके की पर्सनालिटी होती है कि ये सामाजिक गतिविधियों में भाग नहीं ले, उससे बचता है। जैसे होता है ना, आदमी कटता रहता है, किसी से मिलना जुलना पसंद नहीं करता, दूसरों से बातचीत करना, तो ये इससे रिलेटेड है। और बी जो हिस्ट्रियोनिक पर्सनालिटी है, जो ऐतिहासिक व्यक्तित्व है, ये होता है एक प्रकार का मेंटल हेल्थ, ये अस्थिर भावनाएं वाला व्यक्तित्व होता है, ये मेंटल हेल्थ में प्रॉब्लम। और अगर डी देखते हैं परिहार व्यक्तित्व या एवॉइडेंट पर्सनालिटी, तो इसमें क्या होता है कि ये दूसरों द्वारा जो नकारात्मक रूप में अंकन करते हैं तब ये संवेदनशील होते हैं। और पहले सकारात्मक रूप से अगर कोई इनका आकलन करेगा या अच्छी चीज़ें अगर इन्हें अच्छा कहा जाएगा तो ये किसी को रिएक्शन नहीं देते हैं, ये सेंसिटिव नहीं होते हैं। लेकिन अगर कोई नकारात्मक रूप में इनका अंकन करना लगे या इनको इनके बारे में कुछ कहने लगे तो ये तुरंत रेडी हो जाते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 244 क्या कहता है। स्नायु विकृति शब्द का प्रतिपादन किसने किया? जो न्यूरोपैथी या इसको आप न्यूरोसिस भी कह सकते हैं, न्यूरोसिस, ठीक है, न्यूरोसिस, इसको आप न्यूरोसिस भी कह सकते हैं। अब देखिए पहला ऑप्शन है हमारे पास सिगमंड फ्रायड ने, option B William Cullen, option C Emil Kraepelin, option D William Adelson. Question number 244 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer. ये जो विलियम कलन हैं ये स्नायु विकृति शब्द का प्रतिपादन किए थे।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 245 क्या कहता है कि कुछ लोग रक्त बहते देखकर अधिक चिंतित हो जाते हैं। सही बात है, बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है, भैया हमारा रक्त, हमारा ब्लड बह रहा है, हम कमज़ोर हो जाएंगे, हमारे ब्लड सब निकल जाएगा, तो उसे असामान्य रूप से डरने लगते हैं। इसे क्या कहा जाता है? अगर किसी का निकल रहा है तो उसका भी, उसको न किसी न किसी नाम से कहते होंगे। तो देखते हैं 245 का जो हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला है nyctophobia, option B hematophobia, option C pyrophobia, option D necrophobia. Question number 245 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, hematophobia. लेकिन अब फिर वो तीनों किससे रिलेटेड हैं? तो अगर ए वाले को देखते हैं हम, ये जो निक्टोफोबिया है ये हमारा रिलेटेड है रात्रि में, मतलब रात हुई आदमी को डर लगना शुरू हो गया। और बी जो पायरोफोबिया होता है ये हमारा रिलेटेड है आग से, मतलब किसी को आग जल रही है ना बहुत डर लगता है, आदमी कहता है यार आग जल रही है भैया भागो। और जो डी है नेक्रोफोबिया, ये किससे रिलेटेड है? ये लाश, लाश मतलब जैसे किसी की डेथ हो जाती है ना तो उस लाश को देख करके नेक्रोफोबिया जिस व्यक्ति को होता है डर लगता है, मतलब उस लाश से डर लगता है तो उसको नेक्रोफोबिया कहते हैं। कहीं जैसे किसी की डेथ हो गई तो वहाँ पर जाते हैं तो उनको डर लगता है, और बहुत सारे लोग होते हैं जहाँ लाश होती है वहाँ जाते ही नहीं हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 246 क्या कहता है, आपके सामने है। कहता है कि व्यवहार चिकित्सा आधारित होता है, यानी कि जो बिहेवियरल थेरेपी होती है वो किस पर बेस्ड होती है। हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला सीखने के सिद्धांतों पर, ऑप्शन बी प्रत्यक्षण के सिद्धांतों पर, ऑप्शन सी अभिप्रेरणा के सिद्धांतों पर, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 246 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer on learning principle, यानी कि सीखने के सिद्धांतों पर ये आधारित होता है। अब क्वेश्चन नंबर 247 देखते हैं क्या कहता है भाई ये भी। 247 कहता है कि किसी व्यक्ति में जुआ खेलने की बुरी लत को दूर करने के लिए आप निम्नलिखित में से किसे सबसे अधिक पसंद करेंगे? जुआ खेलना मतलब जो ताश पत्ते होते हैं इनको खेलने लगता है ना, जुआ खेलना या कुछ ऐसे पैसों का खेल खेलना, तो अगर इस तरीके का खेल बुरी लत लग जाती है तो बड़ा कैसे मतलब आप दूर करेंगे, क्या उपाय है? तो इनमें से कौन सा सबसे अधिक बेहतर है चार ऑप्शन में से? ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपने कितने सही किए। हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला दंड यानी कि पनिशमेंट, ऑप्शन बी विलोपन यानी कि एक्सटिंक्शन, या फिर ऑप्शन सी सांकेतिक अर्थव्यवस्था यानी कि टोकन इकोनॉमी, या फिर ऑप्शन डी गुण संवेदीकरण।
क्वेश्चन नंबर दो सौ सैंतालीस का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer, covert sensitization. भैया उसे अगर जागरूक कर दोगे, उसके गुणों को जागरूक कर दोगे, वो जो है वास्तव में उसको गुणों के प्रति जो गलत है उनके प्रति और सही है उनके प्रति, तो वो सीधी सी बात है वो ठीक हो सकता है। अब विलोपन का मतलब होता है पूरी तरीके से छोड़ देना, अलग कर देना, गायब कर देना, वो विलोपन होता है। पनिशमेंट दे के क्या करोगे, कितना मारोगे, मारने से थोड़ी बंद कर देगा। टोकन इकोनॉमी है जो बिहेवियरल से रिलेटेड है, उसको किस तरीके से एक सडन आप उसमें निर्णय लेते हैं। आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर 248 क्या कहता है। कहता है सम्मोहन एक ऐसी प्रविधि है जिसके द्वारा क्या होता है, hypo hypnosis is a technique by which, किससे रिलेटेड है? हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला कहता है कि रोगी को पीटा जाता है, ऐसा कौन सा भाई है? हमारे पास ऑप्शन बी देखते हैं, रोगी के अचेतन की दमित इच्छाओं के बारे में जाना जाता है। ऑप्शन सी, रोगी के व्यक्तित्व संरचना की गति को समझा जाता है, या फिर ऑप्शन डी, रोगी के चेतन तथा अर्धचेतन के बारे में जाना जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 248 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, कि रोगी के अचेतन की दमित इच्छाओं के बारे में जाना जाता है। ऐसी इच्छाएँ होती हैं जो आ, मतलब पूरी तरीके से होते नहीं कि यार मेरी इच्छाओं को दमन कर दिया गया है, तो उनको जाना जाता है। लेकिन अचेतन की होता है ना, अचेतन, अर्धचेतन, अचेतन, तो ये सब चीज़ें। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ उनचास क्या कहता है। कहता है निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। चलिए देखते हैं। कथन पहला कहता है कि कान की नहर अंतःकर्ण में पाई जाती है। कान की नहर क्या होता है? हिंदी में ऐसे ही बहुत खतरनाक होता है, ईयर कैनाल बोलते हैं इसको। कथन दूसरा कहता है प्रत्येक व्यक्ति को कोई ना कोई किसी न किसी स्तर की समस्या होती है। तो इन दोनों कथनों के आधार पर अगर देखा जाए, हम अगर यहीं पर देखें तो कान की नहर अंतःकर्ण में नहीं पाई जाती है, ये गलत है। अब देखा जाए तो ये कहाँ पाई जाती है? आउटर ईयर में पाई जाती है, ठीक है। जो आपका पिन्ना होता है उसे जैसे ही जो नली तुरंत दिख रही है आपको सामने, जहाँ पर बैग्स दिखता रहता है आपको, तो वही आपका कान की नहर कहलाती है। अब दूसरा क्या कहता है, प्रत्येक व्यक्ति को कोई ना कोई किसी न किसी स्तर की समस्या, ये तो बिल्कुल सही बात है। आदमी तो दिन भर जूझता रहता है, कुछ नहीं होगा तो किसी की खुशी से ही दुख रहेगा, कुछ नहीं होगा तो कोई करोड़ों करोड़ों रुपए कमाएगा तो बोलेगा कि इसको मुझे कम मिल जाए, ये भी एक प्रकार की समस्या ही है। अब इन चारों में से देखिए, पहला दोनों कथन सही है, बी दोनों कथन गलत है, सी केवल कथन पहला गलत है, डी केवल कथन दूसरा गलत है। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनचास का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, केवल कथन पहला गलत है, दूसरा सही है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 250 क्या कहता है, देखते हैं आपके सामने है। कहता है पारिवारिक चिकित्सा में चिकित्सक का मुख्य उद्देश्य क्या पता लगाना होता है। मतलब अगर फैमिली अगर थेरेपी देना है तो भैया जो चिकित्सक है, डॉक्टर है, वो क्या पता लगाएगा? हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला, परिवार का प्रत्येक सदस्य किसे समस्या समझता है? ऑप्शन बी, परिवार के प्रत्येक सदस्य की जीवन शैली क्या है? ऑप्शन सी, परिवार के प्रत्येक सदस्य के दोषपूर्ण अंतःक्रियाएं क्या हैं? ऑप्शन डी, परिवार के मुखिया की मनोवृत्ति अन्य सदस्यों के प्रति कैसी है? तो क्वेश्चन नंबर 250 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer. कहता है कि परिवार का प्रत्येक सदस्य किसे समस्या समझता है। सही बात है, उसको कम से कम ये, भाई देखो, अगर परिवार में समस्याएं हैं तो ये तो पता चल जाए कि किसको समस्या समझता है, तब तो फिर पता लगाया जाए, फिर सभी के गुणों का पता लगा लेंगे, तब जा कर के सबको थेरेपी दे देंगे। बाकी अगर दूसरा देंगे परिवार के प्रत्येक सदस्य की जीवन शैली क्या है, जीवन शैली का पता लगाने थोड़ी गया है जी, वो तो चिकित्सक है, वो पता लगाएगा कि समस्यात्मक चीज़ें कहाँ पर हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ इक्यावन, देखिए ये बहुत क्वेश्चन आने वाले हैं, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कहता है कि मनोनाटक का उपयोग निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में अधिक लाभप्रद होता है? जो साइकोड्रामा होता है वो किस परिस्थिति में अधिक लाभ होता है? पहला ऑप्शन है हमारा, जब समूह में सभी एक उम्र के ही रोगी को रखा गया हो। ऑप्शन बी, जब समूह में सभी एक यौन के ही रोगी, एक यौन का मतलब होता है सेम सेक्स हो, या तो फिर मेल हो या तो फिर फीमेल हो सभी। सी ऑप्शन देखते हैं, जब समूह में ऐसे रोगी हो जिनका अन्य किसी विधि से उपचार नहीं करना पसंद किया जाता हो। या फिर ऑप्शन डी, जब समूह में सभी रोगी मना स्नायु विकृति के ही हों। क्वेश्चन नंबर दो सौ इक्यावन का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, कि जब समूह में ऐसे रोगी हों जिसका अन्य किसी विधि से उपचार नहीं करना पसंद किया जाता हो, तब जाकर के मनोनाटक किया जाता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ बावन क्या कहता है। कहता है कि इलिस के अनुसार एक सामान्य व्यक्ति वह होता है। देखिए यहाँ ये सामान्य व्यक्ति की बात कर रहा है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं। पहला, जो तर्कसंगत ढंग से व्यवहार करता हो तथा सोचता हो। ऑप्शन बी, जो समाज के मानक के अनुसार व्यवहार नहीं कर रहा हो। ऑप्शन सी, जो अपनी योग्यताओं की पहचान करके उसके अनुरूप व्यवहार करता हो। या फिर ऑप्शन डी, जिसमें वास्त-, अवास्तविक विश्वास की कमी हो। क्वेश्चन नंबर दो सौ बावन का जो हमारा सही जवाब है वो है option D is the correct answer, कि जिसमें अवास्तविक विश्वास की कमी हो, लैकिंग अनरियलिस्टिक बिलीफ। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरपन क्या कहता है।
संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा का प्रतिपादन किसने किया? आजकल हर चीज़ का चिकित्सा होता है, चाहे वो मेंटल को ले लो, चाहे सोशल ले लो, चाहे बिहेवियर ले लो, फिजिकल ले लो, कुछ भी ले लो। संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा का प्रतिपादन किसने किया? हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला बेक द्वारा, ऑप्शन बी राइस द्वारा, ऑप्शन सी बेंडूरा द्वारा, ऑप्शन डी इलिस द्वारा। क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरपन का जो हमारा सही जवाब होगा option A is the correct answer, Beck द्वारा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ चौवन क्या कहता है, देखते हैं हम इसे। कहता है कि फ्रायड के अनुसार स्वप्न विश्लेषण का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? अगर किसी को सपने आते हैं, चलो भैया उनके ड्रीम को एनालिसिस कर लिया जाए, तो उद्देश्य क्या होता है? हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला, रोगी के वर्तमान को समझना। ऑप्शन बी, रोगी के भविष्य के बारे में पूर्वकथन करना। ऑप्शन सी, रोगी के अचेतन के बारे में जानना। ऑप्शन डी, रोगी के चेतन एवं अर्धचेतन के बारे में जानना। क्वेश्चन नंबर दो सौ चौवन का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, रोगी के अचेतन के बारे में जानना जो अनकॉन्शियस होता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ पचपन क्या कहता है, आपके सामने है। कहता है कि किसी व्यक्ति के मानसिक विकृति को पूर्ण रूप से दूर करने के लिए आप निम्नलिखित में से किसे सबसे अधिक महत्व देंगे? देख, ध्यान रखिएगा, व्यक्ति के मानसिक विकृति को पूर्ण रूप से दूर करने के लिए, मानसिक विकृति की बात कर रहा है और किसी नहीं, पता चले किसी को पैर में दिक्कत है, पेट को पेट खराब हो गया तो बोलेंगे कि इसको भी साथ में दूर कर देगा, नहीं। हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला पारिवारिक चिकित्सक, ये जो चिकित्सक लिखा है ना, यहाँ पर चिकित्सा होगी, पारिवारिक चिकित्सा। ऑप्शन बी गेस्टाल्ट चिकित्सा, ऑप्शन सी संव्यवहार विश्लेषण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 255 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer. जो फैमिली थेरेपी है उसको दे दो, मानसिक विकृति अपने आप दूर हो जाएगी। अभी देखो आजकल सबसे ज़्यादा समस्या ना ऐसे ही होता है, पारिवारिक माहौल ठीक नहीं रहता, दिन भर लड़ाई झगड़ा होता रहता है। वो बहुत रेयर केस में देखा जाता है कि परिवार के सभी सदस्य बहुत ही खुशनुमा माहौल रखते हैं, नहीं तो आजकल किसी न किसी रूप में लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। उनको थेरेपी दे दो, मस्त कर दो, बाकी सब दुनिया एक तरफ। क्योंकि घर अगर बेहतर है, अगर फैमिली के सभी लोग पॉजिटिव हैं तो दुनिया में कुछ भी हो रहा हो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर दो सौ छप्पन कहता है कि टाइम आउट का अर्थ क्या होता है। टाइम आउट आप जानते ही होंगे, जो बच्चों को दिया जाता है, लिया जाता है, प्रॉब्लम्स में ये दे-, देखा जाता है, बिहेवियरल से रिलेटेड है ये। हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला, रोगी को समय पर भोजन एवं पानी देना। ऑप्शन बी, रोगी को समय पर उपचार कक्ष में लाना और फिर ले जाना। ऑप्शन सी, रोगी को ऐसे वातावरण या परिस्थिति से बाहर निकाल देना जहां उसे धनात्मक पुनर्बलन मिलता हो। या फिर ऑप्शन डी, रोगी को ऐसे वातावरण या परिस्थिति से बाहर निकाल देना जहां उसे दंड मिलता हो। तो क्वेश्चन नंबर दो सौ छप्पन का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, रोगी को ऐसे वातावरण या परिस्थिति से बाहर निकाल देना जहां उसे धनात्मक पुनर्बल मिलता हो, फिर वो धीरे धीरे सब सुधर जाएगा। जब कुछ नहीं मिलेगा तो उसे लगेगा कि मुझे निकाला क्यों गया।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ सत्तावन क्या कहलाता है? कहता है कि बेसिक आईडी का संबंध किस चिकित्सा से है? बेसिक आईडी ये भी एक चिकित्सा से रिलेटेड है। हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला बहुमॉडल चिकित्सा, ऑप्शन बी संज्ञानात्मक चिकित्सा, ऑप्शन सी व्यवहार चिकित्सा, ऑप्शन डी समूह चिकित्सा। तो क्वेश्चन नंबर दो सौ सत्तावन का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, multi modal therapy या बहुमॉडल थेरेपी। देखिए इन सभी थेरेपीज़ को मैं कोशिश करूंगा कि थ्योरेटिकल पार्ट में भी आपको करा दूं। जितने भी इस तरीके की एडवांस साइकोलॉजी है, जो अब नॉर्मल साइकोलॉजी है, मैं कोशिश करूं कि उस चीज़ की सीरीज भी आपके एग्जाम से पहले करवा दें, ताकि आपको लगभग थ्योरेटिकल पार्ट भी क्लियर हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ अट्ठावन क्या कहता है। कहता है कि इच्छा विरोध से क्या उत्पन्न होता है? अगर आपकी इच्छा है कुछ और किसी ने विरोध कर दिया तो फिर क्या उत्पन्न होता है उससे? हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला संघर्ष, ऑप्शन बी तनाव, ऑप्शन सी निराशा, ऑप्शन डी खुशी। क्वेश्चन नंबर दो सौ अट्ठावन का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. आप निराश हो जाते हैं कि मेरी कोई सुन ही नहीं रहा है, मेरी इच्छा है मुझे, मुझे मिल ही नहीं रहा है, तो आप निराश हो जाते हैं। फिर किसी से कहने का मन नहीं करता, दो चार बार कहते हैं, और कुछ लोग जिद्दी भी होते हैं, नहीं दोगे तो हम खुद ही कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनसठ क्या कहता है? कहता है कि वह व्यक्ति जो सदा यह सोचता है कि हर आदमी उसके विरुद्ध षड्यंत्र रच रहा है, पीड़ित किससे पीड़ित है भाई? सही बात है, बहुत सारे लोग हैं जो हमेशा सोचते रहते हैं कि उसके बारे में कोई षड्यंत्र रच रहा है, जबकि कोई रच नहीं रहा होता है, लेकिन वो उस समस्या से ग्रसित है तो वो सोचता ही रहता है। सामने वाला अगर एक दूसरे से फुसफुसा के बात भी कर रहे होंगे, फुसफुसा के मतलब धीरे धीरे, और उसकी अच्छाई के बारे में बात कर रहे हो ना, उसे लगेगा कि इसके प्रति मारने का षड्यंत्र रच रहे हैं। फिर भी देखते हैं किससे पीड़ित है। हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला पहला है कि संविभ्रमात्मक व्यामोह से, ऑप्शन बी स्वलीन चिंतन से यानी कि ऑटिस्टिक थिंकिंग से, या फिर ऑप्शन सी अवास्तविक चिंतन से, या फिर ऑप्शन डी विचारों की उड़ान से। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनसठ का जो हमारा सही जवाब होगा option A is the correct answer, जो पैरानॉइड डिल्यूजन होता है, जो संविभ्रम भ्रमात्मक व्यामोह से। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनसठ का हमारा ए सही होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो सौ साठ क्या कहता है, देखते हैं इसे। कहता है कि समूह चिकित्सा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। देखिए ये ग्रुप थेरेपी की बात करता है, लेकिन ये चारों में से कौन सा नहीं सही है। हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला ए, सामूहिक चिकित्सा समूह के अन्य सदस्यों से पुनर्निवेशन प्राप्त करने की अनुमति देता है। ऑप्शन बी, चिकित्सा समूह के अन्य सदस्यों से मदद एवं समर्थन प्राप्त करने में मदद करता है। या फिर ऑप्शन सी, इसका संचालन प्रशिक्षित चिकित्सकों द्वारा नहीं होता है। या फिर ऑप्शन डी, वैयक्तिक चिकित्सा की तुलना में यह कम खर्चीला होता है। तो क्वेश्चन नंबर 260 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, कि इसका संचालन प्रशिक्षित चिकित्सकों द्वारा नहीं होता है, ये इसका सही नहीं है।
बाकी तो जो है सो है। तो ये आज के हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन आई होप आपको पसंद आए होंगे। कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसे लगे। तो I hope thank you so much मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद। अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करिए और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। जय हिंद, वंदे मातरम।